नमस्ते दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल Navya food vlogger में। तो ये लीजिए, आज मैं फिर एक नई रेसिपी के साथ आ गई हूँ। तो यहाँ मैं बनाने वाली हूँ एक आलू से, मैं एक आलू से बनाने वाली हूँ। आप कितने भी आलू से बना करके तैयार कर सकते हैं। सिंपल सी रेसिपी है, सिर्फ एक एक दो चीज़ों से ही बनके तैयार हो जाएगी। कोई हमें बाज़ार से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो चीज़ आपके पास ही मिल जाएगी जो अक्सर हमारे पास घर में रहती है। बस उसी से मैं बताने वाली हूँ। सबसे ईजी रेसिपी लेके आई हूँ मैं आपके लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने एक आलू लिया है जिसको मैंने छील करके धो लिया है। अब हमें क्या करना है, हम इसे कर लेते हैं कद्दूकस। तो यहाँ देखिए मैंने आलू को इधर रख रखा है और एक बाउल में रखा है पानी। तो मैं क्या करूँगी, पहले मैं कद्दूकस कर लेती हूँ। आपके पास कोई से भी कद्दूकस हो, आप उसी से इसे कद्दूकस कर सकते हैं। तो मैं इधर से ये चिप्स वाला है, मैं इसी से कद्दूकस कर लेती हूँ। ये देखिए, आप इसके छोटे भी ले सकते हैं, आप इसको बड़ा करके भी ले सकते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने एक आलू को कद्दूकस कर लिया है। इसी तरीके से हमें ये करना है और इसे पानी के अंदर डाल देते हैं, जिससे कि ये आलू कच्चा वो काला ना पड़ जाए। तो इसलिए हमें ये पानी में डाल देना है। अब यहाँ देखिए, ये हमने आलू जो पानी में डाल के रखे हुए हैं। अब हम क्या करेंगे, एक कपड़ा लेंगे और उसके ऊपर ये आलू को निकाल करके डाल देंगे। इसका पानी जो है वो सभी को सुखा लेंगे। आप टिश्यू पेपर से भी सुखा सकते हैं या आप कपड़े पे इस तरीके से डाल करके इसका पानी निकाल सकते हैं। जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा। तो बस इस तरीके से मैं आलू को निकाल करके और अब इसे कपड़े से इस तरीके से साफ कर देते हैं। तो मैं पहले इसे साफ कर देती हूँ सभी पानी को। तो मैं इसे सभी पानी को इस तरीके से साफ कर देते हैं टिश्यू पेपर से। और ये लीजिए, ये इसका पानी सभी साफ हो गया है अच्छे तरीके से। अब हम एक बोल लेंगे और उसमें ये आलूओं को डाल देंगे। तो आलू को हमने डाल लिया है। ये देखिएगा कितने अच्छे ये हमारे आलू एकदम बढ़िया कद्दूकस हुए हैं। अब हमें यहाँ पे लेना है, मैं तो ले रही हूँ यहाँ पे कॉर्न स्टार्च। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पर चावल का आटा या मैदा का भी उपयोग कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कॉर्न स्टार्च डाल देती हूँ दो चम्मच, या इतना जितना कि इसका पानी, मतलब ये इसका जो थोड़ा बहुत पानी है वो अच्छे तरीके से सूख जाए इसके अंदर।
और इससे हमारी ये बहुत बढ़िया बन करके तैयार होगी इससे हमारी रेसिपी। तो मैं ये मैंने डाल दिया है। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, इसमें अच्छे तरीके से मिक्स करके इसको। चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। तो अब यहाँ पे देखिए मैंने लिया है पैन। पैन को गर्म होने देती हूँ। जब पैन गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून मक्खन। मक्खन की जगह आप तेल को भी उपयोग कर सकते हैं। तो इसे अच्छे तरीके से फैला देते हैं पैन के ऊपर। ये अच्छे तरीके से मेल्ट हो गया है। अब हम डालेंगे ये आलू का मिश्रण जो हमने बना करके तैयार किया है। इसको सभी को फैला देते हैं एक पैन पे। गैस की फ्लेम को कम रखेंगे, ये धीमी आंच पे ही हमें इसको बना करके तैयार करना है। तो इसे फैला देंगे। तो ये देखिए ये मैंने अच्छी तरीके से इसको फैला दिया है। अब इसे अच्छी तरीके से सिकने देते हैं एक साइड से।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सिकना जब स्टार्ट होगा तो ये ऊपर से ड्राई होना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए, ये जो हमने कॉर्न स्टार्च डाला है इसकी वजह से, ये देखिएगा। तो इसे भी एक साइड से सिकने देते हैं अच्छे तरीके से।
आप इसे ढक के भी पका सकते हैं या आप इसको इसी तरीके से खुला भी पका सकते हैं। अब ये देखिए ये एक साइड से हो गया है, इस पे साइड से कलर आना लगा है और ये देखिएगा एक साइड से ये हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे और इसको पलट देंगे। तो इस तरीके से प्लेट रख के आराम से करें, ये गर्म हो रहा है तो इसलिए आप इसको आराम से पलटें इस तरीके से। ये देखिए ये पलट गया है। अब मैं इसको दूसरी साइड से भी इसी तरीके से सेक लेते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका। ये देखिए ये चेंज करने के बाद में इसका कलर देखिएगा कितना अच्छा ये बन करके तैयार हो रहा है। अब इसे अच्छी तरीके से सिकने देते हैं। अब हम क्या करेंगे, हम दूसरी साइड से भी थोड़ा सा बटर और डाल देते हैं। साइड से इस तरीके से डालेंगे, लगाएंगे और बस। अब इसे अच्छे तरीके से पकने देते हैं। दूसरी साइड से भी ये क्रंची एकदम करारा बन करके तैयार हो जाएगी हमारी रेसिपी।
तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ये दोनों साइड से इसका कलर चेंज हो गया है और ये बहुत अच्छे तरीके से आलू पक गए हैं। अब हम क्या करते हैं, गैस की फ्लेम को कर, कर देते हैं बंद। तो ये देखिए मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। आइए अब इसको सर्विंग पे ले आते हैं और
तो मैं इसको निकाल लेती हूँ यहाँ पे। और ये देखिए इसका कलर देखिए कितना प्यारा इसका कलर आया है। और इसमें कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, हमें कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा इसमें। अब हम इसके ऊपर से डालेंगे गर्मा गर्म पे ही नमक। तो यहाँ पे नमक डाल देते हैं, इसे पलटेंगे और ये देखिए दूसरी साइड से भी इसका कलर देखिए कितना प्यारा आया है। इस पर भी नमक डाल देंगे और चाट मसाला डालेंगे हम। तो ये मेरे पास है इसमें चाट मसाला, मैं ये डाल देती हूँ ऊपर से।
और इसे पलटेंगे और इधर से भी डाल देंगे। बस ये काम हमें गर्मा गर्म पे ही करना है। अब आपको इसे स्पाइसी बनाना है तो आप चिली फ्लेक्स डाल दीजिए या लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए। और देखिए अब इसके ऊपर हम डालेंगे, आप इसको इसी तरीके से भी खा सकते हैं या आप इस तरीके से भी इसे खा सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। पर टमाटर केचप लेंगे और इसे इस तरीके से, और ये देखिए ये और भी मज़ेदार बन करके तैयार हो जाएगा। अब हम इसकी कटिंग कर देते हैं। ये देखिए आवाज़ आ रही है ना, कितनी क्रंची बन करके तैयार हुआ है। और ये ऐसा नहीं है कि ये कच्चा है, ये पूरा पक चुका है। और ये देखिए बस आप इसे गर्मा गर्म बनाइएगा, इसमें कोई ज़्यादा चीज़ें भी नहीं है और झटपट से बन करके तैयार हो जाता है। ये देखिए मैं इसको यहाँ से हटा देती हूँ थोड़ा, ये लीजिए। तो है ना एक बढ़िया रेसिपी। तो इसी तरीके से बनाइए, खाइए, बच्चों को भी दीजिए, बच्चे भी खुश हो जाएंगे। तो देखिए पूरा क्रंची है और इसका कलर भी बहुत प्यारा आया है। तो thank you guys, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो thank you.